आपके लिए आज हम बहुत सारा सवाल लेकर आए हैं और ये सवाल अक्सर दो अंकों में आता है। सवाल कह रहा है कि sin theta बराबर तीन बटे पाँच है तो cos theta और tan theta का मान ज्ञात कीजिए। देखिएगा, एक ही तरीके से आप ये सवाल लगाइए, बहुत सरल तरीका है। क्या तरीका है कि sin theta बराबर है तीन बटे पाँच और sin theta क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है। क्या होता है, लंब बटे कर्ण। यानी कि एक त्रिभुज हमने बना लिया छोटा सा ये रफ में, और लंब है हमारा तीन और कर्ण है हमारा पाँच। ये लंब होता है, ये कर्ण होता है और ये हमारा आधार होता है। ठीक है, ये आधार वाला ये है। अब इसको मान लिया हमने ए बी और सी, ये त्रिभुज हो गया। हम्म, अब आप देखिए ध्यान से कि इसको शॉर्टकट लगा सकते हैं कि इसका वर्ग क्या, इसका वर्ग क्या, और ये निकालने के लिए देखो ये निकालो या निकालो तो घटा देना पड़ता है, अगर ये निकालना है तो इन दोनों को जोड़ना पड़ता है। तो पचम पच्चीस और तीन तिया नौ, पच्चीस नौ गए तो बचेगा सोलह, सोलह का चार आएगा। हमने बता दिया। अब इसको सूत्र से आपको खाली निकाल लेना है। तो कैसे निकालेंगे, तो क्या निकालना है हमको, आधार निकालना है। हम्म, तो आधार के लिए हम लोग सूत्र लगा देते हैं कि पाइथागोरस प्रमेय द्वारा सूत्र होता है, आधार निकालना है तो सीधे सीधे लिखा देते हैं आधार, हम्म, हिंदी में लिख दें आधार का स्क्वायर, यानी कि आधार स्क्वायर हमारा ए बी, ठीक है, बराबर कर्ण का स्क्वायर, अरे इसको हटाओ, आधार का स्क्वायर कर्ण का स्क्वायर माइनस का लंब का स्क्वायर, हिंदी में ही लगाओ लंब का स्क्वायर, तो बराबर आधार स्क्वायर क्या आ जाएगा, कर्ण है पाँच, पाँच का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, तो पचम पच्चीस माइनस तीन तिया नौ। हम्म, ये क्या है, आधार का स्क्वायर आ रहा है, आधार का स्क्वायर, तो आधार बराबर अब देखिए ये पच्चीस में से नौ गए तो सोलह बचेगा यहाँ पर, तो ये स्क्वायर हटा दिया यहाँ पर, तो सोलह हो जाएगा रूट के अंदर, तो आधार बराबर हमारा आ जाएगा, कितना आ जाएगा, सोलह का होता है चार, तो ये हमारा तो चार पहले मैंने बता दिया आएगा और चार आ गया। अब हमारे पास इतनी चीज़ें आ गई तो कुछ भी निकाल सकते हैं। अब देखिए ध्यान से, कास पूछ रहा है तो cos theta बराबर हमारा होता है हिंदी में आधार बटे कर्ण, और आधार यानी कि हमारा चार आया है तो चार हो गया, और कर्ण हमारा पाँच है तो पाँच हो गया, ये एक लग गया। दूसरा है tan theta होता है लंब बटे आधार, तो लंब हमारा तीन है, आधार हमारा चार है, ये यहाँ पे चार निकल के आया, तो ये चार, अब इसको बड़ा कर लो चार, तो ये चार हो गया, ये हमारा दूसरा निकल आया। तो कैसा लगा सवाल, अच्छा लगा हो लाइक से कमेंट कर, फिर मिलते हैं अगले।